Hello guys, this is Nishi and welcome back to the niksclasses. ये हमारी PHP courses से रिलेटेड 14 वीडियो है। पिछले की वीडियो में हमने देखा था function क्या होती है और इसके प्रोग्राम PHP में कैसे बनाए जाते हैं। I hope आप लोगों को function समझ आ गई होगी। तो आज हम जानने वाले हैं function में कि function with parameter क्या होते हैं and function with return value क्या होती है PHP में। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए मैं आप लोगों को स्टार्ट करती हूँ। function with parameter क्या है? सबसे पहला है हमारा क्या? function with parameter. एक मिनट, क्या है हमारा? Function, function with parameter, parameter. अब function with parameter क्या हो गया? तो function with parameter का सिंपली मैं सिंटैक्स बताती हूँ, क्योंकि function क्या होता है ये तो आप लोगों को मालूम है। तो मैं सिंटैक्स बनाना बताना चाहूँगी। सिंटैक्स देखिए क्या है, function, function, function name, function name and then bracket, और ब्रैकेट के अंदर हम क्या लिखते हैं? Parameter, parameter one comma parameter two, parameter two से क्लोज एंड then यहाँ हमारी क्या होगी? स्टेटमेंट रहती है एंड इसे क्लोज। ये हमारी क्या हो गई? function डिफिनेशन या फिर डिक्लेरेशन। Then function को कॉलिंग करनी होती है तो function, function name and यहाँ हमारी क्या हो जाती है? Argument, argument one comma argument two, argument two and then semicolon. देखिए यहाँ क्या है, इसे समझिएगा। function, function नेम ये तो पता ही है, और ये जो हमारी parameter होगी यहाँ क्या है? Parameter. Parameter में कुछ भी आप वैल्यू ले सकते हो एंड then statement, कुछ भी आप यहाँ लिखना चाहो स्टेटमेंट डाल सकते हो। Function name and then arguments, तो आर्ग्यूमेंट वन में जो वैल्यू डालोगे तो वो क्या हो जाएगा? Parameter वन के जगह रिप्लेस कर जाएगा। क्या होगा? आर्ग्यूमेंट वन में जो हम वैल्यू डालेंगे वो parameter वन के प्लेस पे रिप्लेस हो जाएगा, और आर्ग्यूमेंट टू में जो हम वैल्यू डालेंगे वो parameter टू के जगह पे रिप्लेस हो जाएगा। तो इस तरीके से इसकी सिंटैक्स होती है। अब इसकी आ, मैं सिंपली एक एग्जांपल बताना चाहूँगी आप लोगों को कि मान लीजिए आपको सम करनी है, ठीक है, और आप एक बार चाहते हैं टेन प्लस ट्वेंटी की सम, सेकेंड टाइम चाहते हो थर्टी प्लस फोर्टी की सम, फिर आप थर्ड टाइम चाहते हो फिफ्टी प्लस सिक्सटी की सम। इस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट वैल्यू की सम चाहते हो, बट चाहते क्या हो आप? सम ही। तो इसमें क्या होती है? तो देखिए मान लीजिए मैं function, function सम नाम का कोई function बनाते हैं। एंड यहाँ आ, मैं कोई भी वेरिएबल ले सकती हूँ, तो यहाँ मैं मान लीजिए ले लेती हूँ, ये हमारी क्या है PHP की है, तो यहाँ मैं क्या लेती हूँ, sorry dollar A comma dollar B, इसे क्लोज कर देती हूँ, अगेन स्टार्ट करती हूँ। अब मान लीजिए मैं यहाँ लिखती हूँ इको, क्या लिखूँगी इको, एंड इको में क्या यूज़ कर रही हूँ dollar A plus dollar B, ठीक है, इसे क्लोज कर दीजिए। अब मैं function को कॉल करूँगी, किस नाम से function हमारी सम, और सम में मैं वैल्यू डालती हूँ मान लो ten comma twenty, first sorry second time मैं डालती हूँ सम थ्री कॉमा नाइन। इस तरीके से आप किसी भी तरह के तरीके के सम को क्या कर सकते हैं, किसी भी तरीके का वैल्यू को सम कर सकते हैं। अब यहाँ देखिए डॉलर ए और डॉलर बी, ये हमारी क्या है parameter वन parameter टू। यहाँ क्या हो रही है ए प्लस बी ऐड हो रही है, बट ए प्लस बी में वैल्यू क्या जा रही है टेन और ट्वेंटी, तो ये टेन क्या है हमारी आर्ग्यूमेंट वन और ट्वेंटी क्या है आर्ग्यूमेंट टू। तो ए के जगह पे क्या रिप्लेस हो गई टेन और बी के जगह पे क्या रिप्लेस हो गई ट्वेंटी, और ए प्लस बी क्या हो जाएगी टेन प्लस ट्वेंटी, तो हमें आउटपुट मिल जाएगी। अब इसे मैं PHP में बताना चाहूँगी, मैं इस प्रोग्राम के थ्रू। देखिए मैं क्या करती हूँ, ये हमारी function है, इसे कमेंट कर देती हूँ, इसे कमेंट कर देती हूँ। Then अब मैं स्टार्ट करती हूँ function एंड function नेम में मैं सम ले लेती हूँ, सम एंड यहाँ parameter लेना है तो dollar A comma dollar B ले लेती हूँ, close statement, echo dollar A plus dollar B, okay and ये dollar A plus dollar B, इसे क्लोज कर देती हूँ। एंड अगर चाहो तो यहाँ साथ में मैं एक और चीज़ लिख सकती हूँ, इको बी आर टैग को यूज करती हूँ। एंड then अब मैं यहाँ क्या करूँगी, function को कॉल करूँगी। तो सम नाम की function है, सम मैं डालती हूँ टेन कॉमा फोर्टी, फिर अगेन सम मान लो thirty nine comma sixty seven, again sum twenty nine comma thirty four. अब इसे रन करती हूँ मैं, तो ये हमारी ऑलरेडी ओपन है, मैं इसे रिफ्रेश करती हूँ। ये देखिए तीनों वैल्यू आ चुकी है। क्या क्या आ गई हमारी, एक मिनट, देखिए फिफ्टी, वन हंड्रेड सिक्स और सिक्सटी थ्री। फर्स्ट टाइम मैं जब कॉल की तो टेन और फोर्टी को ऐड की, सेकेंड टाइम थर्टी नाइन और सिक्सटी सेवन और थर्ड टाइम ट्वेंटी नाइन और थर्टी फोर। तो देखिए तीन वैल्यू, तीन तरह के वैल्यू को मैं ऐड कर रही हूँ, बट एक ही function में एक ही प्रोग्राम से। तो इससे क्या हो गई, हमारी प्रोग्राम इजी हो गई।
अगर मैं नॉर्मल अगर करना चाहूँ तो यहाँ क्या करनी होगी हमें, echo dollar A and dollar B, ठीक है, डॉलर ए में एक बारी टेन लेनी होगी, फिर डॉलर बी में फोर्टी, फिर अगेन हमें क्या करना होगा, फिर डॉलर ए में थर्टी नाइन, डॉलर बी में सिक्सटी सेवन। इस तरीके से क्या हो जाती है हमारी प्रोग्राम लेंदी हो जाती और इससे क्या हो गई हमारी प्रोग्राम छोटी हो गई थी। ये थी क्या हमारी function with parameter, क्या थी हमारी function with parameter. I hope आप लोगों को समझ आ गई होगी कि function with parameter क्या होते हैं, इसकी सिंटेक्स क्या होती है और इसके प्रोग्राम PHP में कैसे बनते हैं। अब हम जानेंगे function with return value. क्या जानेंगे, function with return value. ये क्या थी हमारी function with parameter. अब जानेंगे function with return value. तो function, function with, sorry, with return value. अब ये क्या होती है, इसकी भी मैं सिंटेक्स बताना चाहूँगी डायरेक्ट आप लोगों को। सिंटैक्स देखिए इसकी सिंटैक्स क्या होती है। तो function, function name, function name and then यहाँ तो मैं parameter डालूंगी, तो ये क्या हो जाएगी विथ parameter भी है, parameter one comma parameter two, parameter two, then statement start. और यहाँ कुछ भी आप स्टेटमेंट लिख सकते हो, ठीक है। इसे क्लोज कर देती हूँ। अब देखिए यहाँ क्लोज करने से पहले मैं यहाँ क्या यूज करूँगी, return value. या तो यहाँ पर return value करेगी या तो रिटर्न हमारी कोई ना कोई वेरिएबल करेगी। अब वो किस तरीके से करेगी वो एग्जाम्पल के थ्रू हम लोग देखेंगे। एंड यहाँ मैं क्या यूज करूँगी, डॉलर ए, मान लीजिए कोई भी वेरिएबल नेम, एक काम करती हूँ, variable name is equal to var name is equal to क्या हो जाएगी, जो भी हमारी function की नेम होगी वो function name bracket argument one comma argument two हो जाएगी। फिर अब मैं क्या करूँगी, इको एंड इको में डॉलर var name को प्रिंट करवा दूंगी। क्या करूँगी, var name को प्रिंट करवा दूंगी। तो इस तरीके से क्या हो गई, ये हमारी क्या हो गई, यहाँ मैं लिख देती हूँ function calling, sorry function definition, function declaration and definition हो जाएगी, function डिक्लेरेशन और डिफिनेशन, ओके। एंड ये हमारी क्या हो गई, function कॉलिंग, क्या हो जाएगी, function कॉलिंग।
function कॉलिंग। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, function को डिफाइन करते हैं और function को कॉल करते हैं। तो ये हमारी क्या है, function विथ आर्गुमेंट भी है साथ में विथ return वैल्यूज। तो मेनली क्या है ये function विथ return value, और इसे क्या कह सकते हो, function with arguments with return value. अब इसके प्रोग्राम कैसे बनते हैं PHP में हम ये देखेंगे। तो ये हमारी क्या थी, function विथ parameter की वैल्यू। तो यहाँ मैं क्या करती हूँ, इसे कमेंट कर देती हूँ, ये कमेंट कर दी। अब मैं यहाँ क्या यूज करूँगी, function with parameter with return value. तो मैं एक function बनाती हूँ, function माई फंक नाम का ही function मैं बता बनाती हूँ। एंड यहाँ मैं क्या लिखती हूँ, कोई भी आर्गुमेंट्स अगर मैं यहाँ लिखती हूँ, मान लीजिए dollar F name okay is equal to क्या लेती हूँ, निक्स, एंड इसे क्लोज कर देती हूँ। एंड फिर सेकेंड parameter में मैं क्या लेती हूँ, डॉलर लास्ट नेम, क्या हो जाएगी, लास्ट नेम, और last name sorry last name में मैं लेती हूँ निक्स हो गई, लास्ट नेम में क्लासेस ले लेती हूँ, क्लासेस, इसे मैं क्लोज कर देती हूँ। अब मैं यहाँ क्या करती हूँ, स्टेटमेंट में dollar x is equal to ले लेती हूँ dollar F name, F name and dollar क्या हो जाएगी, last name plus sorry plus क्या यूज़ कर रही हूँ मैं, डॉलर एल नेम, और इसे क्लोज कर देती हूँ। तो रिटर्न क्या आ जाएगी, रिटर्न वैल्यू तो नहीं, यहाँ हमारी क्या है वेरिएबल, तो मैं क्या यूज़ करूँगी यहाँ वेरिएबल, वेरिएबल को यूज करूँगी, इसे क्लोज कर दूँगी। अब क्या करना है, function को कॉल करना है हमें, ठीक है, क्या करना है हमें, function को कॉल करना है। अब function को कॉल कैसे करूँगी मैं, तो मान लीजिए मैं सिंपली क्या करती हूँ, यहाँ function को कॉल डायरेक्टली इको से करती हूँ। पहले इको किस नाम की function है, माई फंक, तो मैं माई फंक को कॉल की, इसे क्लोज करती हूँ, कंट्रोल एस, और इसे रन करके मैं चेक करती हूँ। Forty seven dollar x is equal to dollar F name, ओ हाँ डॉलर एफ नेम और क्या हो जाएगी dollar last name, control S. अब इसे फिर से मैं रिफ्रेश करती हूँ, देखिए niksclasses क्या हो गई, ये प्रिंट कर रही है। तो ये कैसे प्रिंट कर रही है, सबसे पहले मैं माई फंक को कॉल की, माई फंक में एफ नेम, यहाँ मैं क्या की हूँ, आर्ग्यूमेंट पास नहीं की हूँ, इसलिए यहाँ पे जो वैल्यू है ये क्या किया, इसी को एक्सेस कर लिया। Dollar x is equal to dollar F name, F name में क्या है निक्स क्लास निक्स, और डॉलर एल नेम में क्या है क्लासेस, niksclasses. रिटर्न क्या कर रहा है एक्स, एक्स में वैल्यू क्या है x is equal to niks classes, तो वो रिटर्न क्या कर रहा है niksclasses, और वो किसे कर रहा है तो माई फंक को, क्योंकि माई फंक कॉल किया गया है, तो इको में क्या है माई फंक, तो इको प्रिंट कर दिया गया। इसे और एक तरीके से बना सकते हैं आप। आ, मैं एक काम करती हूँ, माई फंक, एक मिनट, कंट्रोल भी और माई फंक के अंदर मैं मान लेती हूँ ले, लेती हूँ एक काम करती हूँ हेलो, यहाँ मैं ले लेती हूँ क्लासेस, हेलो क्लासेस, एंड या फिर एक काम करती हूँ मैं इसे हटा देती हूँ, हेलो स्टूडेंट ले लेती हूँ, हेलो स्टूडेंट्स, ठीक है, ये ले लेती हूँ। तो ये हमारी क्या हो गई आर्गूमेंट वन और ये क्या हो गई आर्गूमेंट टू हो गई। अब क्या करेगी ये, इसे मैं कंट्रोल एस और इसे मैं कमेंट नहीं करती हूँ और यहाँ क्या करती हूँ echo B R tag use करती हूँ, कंट्रोल एस। अब इसे रिफ्रेश करती हूँ, ये देखिए फर्स्ट टाइम niksclasses आ रही थी बट सेकेंड टाइम हमारी क्या आ रही है हेलो स्टूडेंट। अब वो कैसे आ रही है देखिए, यहाँ मैं क्या की हूँ आर्गूमेंट्स पास की हूँ, ये आर्गूमेंट वन है और ये आर्गूमेंट टू है। तो ये क्या करेगी हेलो रिप्लेस कर जाएगी parameter वन और parameter वन में मैं क्या ली हूँ dollar F name is equal to Niks, तो हमारी वैल्यू क्या है निक्स, तो हेलो किससे निक्स किससे रिप्लेस हो जाएगी हेलो से, और क्लासेस हमारी किससे रिप्लेस हो जाएगी स्टूडेंट्स से। तो ये क्या कर रही है हमारी आर्गूमेंट जो है parameter वन और parameter टू को ओवरराइट कर देगी। इस तरीके से हम क्या करते हैं function with return value कर mean function with return value के प्रोग्राम बनाते हैं। इसकी और एक मेथड है, जैसे यहाँ मैं रिटर्न डॉलर एक्स लिखी हूँ, यहाँ मैं क्या करती हूँ, एक काम करती हूँ इसे कमेंट कर देती हूँ इसे, एंड मैं यहाँ क्या करती हूँ इसे कॉपी कर लेती हूँ यहाँ से, and where a is equal to, ठीक है, इसे मैं कॉल कर दी और प्रिंट कैसे करूँगी इको ए को डॉलर सॉरी डॉलर ए, एक minute, dollar A control S, इसे मैं फिर से रिफ्रेश करती हूँ। देखिए ये वही आ रही है niksclasses हेलो स्टूडेंट। एक काम करती हूँ यहाँ हेलो की जगह मैं क्या डालती हूँ welcome, welcome student. अब इसे रिफ्रेश करती हूँ, ये देखिए ये क्या आ रही है welcome student. तो हम इसे इस तरीके से भी क्या करते हैं लिख सकते हैं। तो ये क्या हो गई हमारी function with parameter with return value. Return value कैसे लिखी, तो ये मेनली हमारी सिंटैक्स कहो या फिर एग्जाम्पल है। इस तरीके से हम प्रोग्राम बनाते हैं। जैसे मैं एक और प्रोग्राम बनाती हूँ, आप लोगों को बताती हूँ। function, function सम, और यहाँ मैं ले लेती हूँ dollar A comma dollar B and then अब मैं यहाँ क्या करती हूँ रिटर्न करना है तो मैं सिंपली क्या करूँगी return dollar A plus dollar B. इसे एक मिनट, Dollar A plus dollar B इसे रिटर्न कर ली। और मैं यहाँ से क्या की, इको इको सम, और सम में क्या करती हूँ, टेन कॉमा ट्वेंटी एंड इसे प्रिंट करती हूँ, कंट्रोल एस। अब देखिए मैं इसे रन करती हूँ, एक minute, echo B R tag control S. अब इसे रिफ्रेश करती हूँ मैं, देखिए set fifty seven function function sum. अब इसे रिफ्रेश करती हूँ, देखिए ये हमारी थर्टी आउटपुट दे रही है। तो इस तरीके से जो कहा जाता है कि सबसे छोटा डिफिनेशन मीन्स सबसे एक function with return type with with sorry function with parameters with return value क्या है, सबसे छोटी हमारी एग्जाम्पल कहो तो मीन्स मिनिमाइज वे में आप इस तरीके से बना सकते हो। क्या मिनिमाइज वे में इस तरीके से बना सकते हो। क्या कि मैं सिंपली कितना छोटा कोड है, एक दो तीन चार पांच लाइन की कोड में हमने क्या किया, सम कर लिया। वो कैसे, function बनाई सम नाम का, दो वेरिएबल ले ली एंड रिटर्न में दोनों वेरिएबल को ऐड कर दी और कॉल किस इको में प्रिंट की करवाई क्या हूँ, डायरेक्ट कॉल की हूँ किसे, सम function को वैल्यू के साथ। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, function with parameters with return value के प्रोग्राम बहुत ही शॉर्ट वे में बनाते हैं। आई होप आप लोगों को समझ आ गई होगी कि function with parameter क्या होते हैं and function with return value क्या होते हैं एंड इन दोनों को मिक्स करके function with return value with parameter के प्रोग्राम कैसे बनाए जाते हैं। तो प्लीज़ बने रहिए हमारे वीडियो में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक एंड वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you guys, thank you for watching my video.